हेलो बच्चों, आप सभी बच्चों का हमारे चैनल पर स्वागत है। और हमारी जो सीरीज चल रही है उसी का क्वेश्चन JEE MAIN 2019 का है, 9April shift-1 में पूछा गया है। हर एक क्वेश्चन लेकर हम उसमें कुछ सिखाना चाहेंगे आपको, तो इससे बहुत अच्छे आप फोकस कर पाओगे। यानी आप जब देखते हो वीडियो की लेंथ देखते हो 1 आवर, तो उसमें आपको उतना, अ, देखने का मन नहीं करता, लेकिन जब देखते हो 8 मिनट 10 मिनट तो ऐसा लगता है चलो इस 10 मिनट को देख के हो सकता है कुछ सीख लें। इसीलिए हम कम लेंथ का वीडियो बना रहे हैं। और जिन बच्चों ने अभी तक हमारी ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, कुछ बच्चे नए हमारे चैनल पर आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस टाइप की वीडियोस अब आपको डेली मिल रही हैं। हमारा काम डेली चैनल पर चल रहा है। और ऐप को डाउनलोड इस-, इसलिए कीजिए क्योंकि उस पर free of cost test series चल रही है, जो कि 40 टेस्ट है। डेली रात को 10 बजे टेस्ट होता है और उसका रिजल्ट 20 मिनट बाद आ जाता है। तो आप लोग उसे डाउनलोड करें और उसमें टेस्ट दें, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो चलिए इस क्वेश्चन को शुरुआत करते हैं। देखिए बेटा, इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है standard deviation of the numbers. In numbers का क्या दिया हुआ है, एसडी दिया हुआ है, मानक विचलन जिसको कहा जाता है। इन संख्याओं का मानक विचलन रूट फाइव है, तो के पॉजिटिव है, ध्यान रखना। तो के की वैल्यू पूछ रहा है किसके इक्वल होगी। अच्छा, एक चीज आपको मालूम है, एसडी जो होता है वो वेरिएंस का अंडर रूट होता है। तो ये कह सकते हैं अगर हमें वेरिएंस पता करना हो तो हम क्या कहेंगे, एस डी स्क्वायर कर दो दोनों तरफ, अंडर रूट इधर से हट जाएगा, तो स्टैंडर्ड डिविएशन का स्क्वायर, इसका मतलब इसका वेरिएंस अगर एस डी रूट फाइव है तो वेरिएंस 5 होगा। इतनी बात क्लियर है। सर वेरिएंस निकालते हैं, सर इस तरीके से निकालते हैं, X I minus X bar divide whole square divided by N. बेटा देखो, जब नंबर कंप्लीट दिए, जैसे इसमें क्या एक अननोन कर दिया, तो आप ये भी यूज कर सकते हो, लेकिन आपके लिए ज्यादा बेटर होगा इससे करोगे तो जल्दी हो जाएगा। यानी ये सिग्मा एक्स आई का square divided by N minus X bar का स्क्वायर, ये वेरिएंस का फ-, फंडा होगा। इसी से बना है ये, इसी से बना है, बस इससे जल्दी हो जाएगा। इसमें क्या है, सारे जो ऑब्जर्वेशन है सबका स्क्वायर करेंगे। जैसे आपको एक एग्जांपल दे दें, 2 3 4 और 5 5 4 9 9 3 12 14, ये इनका हमें वेरिएंस बताना। तो वेरिएंस हमारे पास इससे भी निकाल सकते, इससे भी निकाल सकते। देखो ये, लेकिन यहाँ पर जब ये अननोन है ना तो ये ज्यादा बेटर रहेगा इसके लिए, ठीक है। इसको लगा दिया करो। देखो आप देख लो, दोनों से हम दिखा दें सेम आता है, इसी को सॉल्व करके ये बन जाता है बेटा। ये भी ध्यान रखना, वेरिएंस को ऐसे भी लिखा जा सकता है, ठीक है। कहीं पर अगर डायरेक्ट मीन दिया तो ये हो गया, मान लीजिए हमने कहीं पर वेरिएंस दे दिया और ये पूछ लिया सिग्मा एक्स आई का स्क्वायर एक्स बार दे दिया, तो इसका भी यूज कर सकते हो। जैसे एग्जांपल के लिए यहाँ पर हम दिखा रहे हैं एक्स बार कितना होगा, 2 और 3 5 और 4 9 9 5 14 1 15 डिवाइडेड बाई 5 ऑब्जर्वेशन है 3, तो यहाँ पर वेरिएंस क्या होगा, सभी को इसमें माइनस करना याद कीजिए आपको, एक्स आई माइनस वन यानी सारे ऑब्जर्वेशन को इसमें माइनस करो, 2 माइनस 3 1 का स्क्वायर 1, 3 माइनस 3 ज़ीरो प्लस चार माइनस तीन, एक का स्क्वायर एक, पाँच में तीन गया दो, दो का स्क्वायर चार, एक माइनस तीन माइनस दो का स्क्वायर चार डिवाइडेड बाई पाँच, चार और चार आठ और एक नौ एक दस, यानी यहाँ पर वेरिएंस आ गया दो। आप इससे निकालिए सारे प्रेक्षणों का स्क्वायर, पच्चीस और एक छब्बीस, छब्बीस और चार तीस, तीस और नौ उनतालीस, उनतालीस और सोलह कितना होगा पचपन, और डिवाइडेड बाई कितना है पाँच माइनस एक्स बार कितना तीन, तीन का स्क्वायर नौ, तो यहाँ से कैसे ग्यारह में नौ गया, वेरिएंस देखो दो आ रहा है कि नहीं आ रहा है, इससे क्लियर हो गया, दोनों फंडे क्लियर होना चाहिए। तो अब हम इस क्वेश्चन को देखेंगे क्या कह रहा है इस क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में बहुत इजी है। सबसे पहले एक्स बार कितना होगा, सभी नंबर का समेशन डिवाइडेड बाई फोर, तो इन सबको ऐड करो, minus one one cancel, K by four X by four हो गया। और यहां पर वेरिएंस का सिंपल सा यही फंडा लगा देंगे जो लिखा है सिग्मा एक्स आई का square divided by N minus X bar का स्क्वायर, इसको मिटा देते हैं, ठीक है। यहां पर ये हो गया। तो ये बताइए वेरिएंस कितना है, एच डी ए है तो वेरिएंस क्या होगा पांच, अभी बताया ना एच डी अगर रूट पांच है तो वेरिएंस कितना होगा पांच हो जाएगा, ठीक है बेटा, वेरिएंस पांच हो जाएगा। एक्स आई का स्क्वायर, एक्स आई कितना है, यानी सारे प्रेक्षणों का स्क्वायर का समेशन, तो ये इसका स्क्वायर वन वन टू हो गया, दोनों के स्क्वायर का समेशन, जितने भी ऑब्जर्वेशन सबके स्क्वायर का समेशन, तो इनका स्क्वायर तो आराम से ऐड हो जाएगा, वन स्क्वायर वन होगा, जीरो होगा और वन, वन और वन टू हो गया, प्लस का K square divided by number of observation कितनी है चार, और माइनस एक के बाई फोर रखोगे के स्क्वायर बाई सिक्सटीन, अगर सिक्सटीन का मल्टीप्लाई करोगे, सिक्सटीन का मल्टीप्लाई करोगे तो कितना होगा सिक्सटीन एट्टी हो गया, इधर सिक्सटीन मल्टीप्लाई करोगे तो कितना होगा फोर, और टू प्लस के स्क्वायर अंदर जाएगा तो eight plus four K square, sixteen का मल्टीप्लाई करोगे के स्क्वायर, तो यहां से कह सकते हो three K square, four K square में के स्क्वायर जाएगा, थ्री के स्क्वायर आठ इधर माइनस होगा तो ये बहत्तर हो जाएगा, अस्सी में आठ के बहत्तर, K square is equal to seventy two divided by three, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, एक तीन चौको बारह, K square is equal to twenty four, K की वैल्यू पॉजिटिव ही लेनी है, निगेटिव नहीं, प्लस माइनस आना चाहिए था, लेकिन ये दिया हुआ है कि पॉजिटिव है, इसलिए छह गुणा चार चौबीस को लिखेंगे तो ये हो जाएगा टू रूट सिक्स, जिस कारण हमारा आंसर बी हो जाएगा।